जम्मू स्मार्ट सिटी पार्किंग बनाने जा रहा है, that is IT बेस्ट पार्किंग या आप उसको कह सकते हैं आप बेस्ट पार्किंग है, जो की थूआउट जितनी भी जम्मू सिटी की रोड साइड पार्किंग है, वहाँ पे उसको रेगुलेट करने के लिए और लोगों की सह बूलियत के लिए वह एक पार्किंग है, तकरीबन तकरीबन दो से धाई हजार के करीब स्लोट्स होंगे, जब वह टोटल फाइनल हो जाएगी, आज की टेट में तकरीबन कोई साड़े छे सो से साथ सो स्लोट्स जो है, हम फर्स्ट फेज में करने जा रहे हैं, अट 10 लोके नंबर अपलोड करना है, और उसके बाद वो आप फैसिलिटी वो यूज कर सकते हैं, और उसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि आप पहले से ही अपना स्लोट बुक करके जा सकते हैं, किसी भी वो 10 लोकेशन्स पे, इस अल अबाउट पार्किंग, जो आप अमेनिटीज की बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे CCTV कैमराज लगे हुए, वहाँ पे उनका जो एलाइड इंफ्रस्टेक्चर है, फॉर एक्जामपल, बैटरी बैक आप, वो सब हैं, फिर आपने देखा ही होगा कि येलो लाइन मार्किंग हुई है हर जगा पे, स्लोट बने हैं, जो लोग, हम तो यही कहेंगे लोगों के वो स्लोट के अंदर करें, क्योंकि जो बाहर करेंगे, उनकी गाड़ी क्लैंपिंग हो जाएगी, उसके बाद उनका चलान हो जाएगा, तो इन्दी फर्स्ट फेस हम लोगो बिलकुल इमिटेट लिए अगले दो-तिन दिनों में स्टार्ट करने है, कि मेरे समिझ में यह आता है कि कुछ ऐसे रोड्स हैं, जहां बहुत ही रोड्स हैं, और वहां गाड़ी ओवर्टेक भी नहीं हो सकती, वहां पर अगर इस तरह का जहां, मैं जहां खड़ा हूँ, फार्चू नोटल के सामने और जहां वन बे रोड है, और जहां इन्हों पार्किंग के सामने जो रोड के सैड पे, स्मार्ट पार्किंग के जो नशान लगाए हुए हैं, तो अगर गाड़ें जहां खड़ी हो जाती है, तो दूसरी गाड़ी को अपर टेक करने में बहुत दिक्कत आएगी, यह वहां होने चाहिए, इनका जो स्मार्ट सीटी का प अगर पहले रोड बने हुए है, वहां पर अगर पार्किंग आपर लोगों को सुविदा दे रहे हो, तो एक को सुविदा मिलेगी और उसके साथ दूसरा जो इनसान होगा, वो दूविदा में पड़ जाएगा, यह नही जगा क्रेड करो, नही जगा पार्किंग बनाओ, जहां जो इतने सारे जो लाके हैं, उनको डिवलब करो, जहां जगा जो गोर्मेंट की जगा है, जहां पड़ी हुई, सैड रोड पे, वहां उसको डिवलब करो, तो जहां तो फुटपाद नहीं है चलने के लिए, तो पार्किंग क्या फान है, मुझे तो नहीं लगता कि इससे सुविदा मिलेगी, इससे सुविदा हो सकता है कि कुछ लोगों को मिले, लेकिन आम जनता को जो है, इसमें कोई वेनिफेटर होने वाला नहीं है प्रदेश में भड़ते साइबर क्राइम और अन्या प्राधिक मामलो को लेकर शिपसेना बाला साहिब ठाकरे द्वारत जम्मू में विरोत प्रदार्शन किया गया इस अबसरप पार्टी के राज के प्रमुख मनीश सहानी ने कहा है कि प्रदेश में साइबर क्राइम में लगातार भड़ातरी हो रही है उन्होंने कहा कि पिछले वर्ष के मुकाबले में जम्मू में इस वर्ष साइबर क्राइम में 35 प्रतिशत की भड़ातर दर्श की गई है उन्होंने डिज़पी से जम्मू कमिर्शन कश्मीर पुलस के साइबर सेल को हाइटेक बनाने और उनकी जवाब देही तैंक करने की मांग की है जम्मू कश्मीर काई का आज जो हमने यहां पर परदशन किया है वो जम्मू कश्मीर में लगातार जो साइबर क्राइम बढ़ता जा रहा है अन्हे अपराद बढ़ते जा रहे हैं उन पर अंकुष लगाने की बांग को लेकर है देखिए जम्मू कश्मीर के अंदर साइबर क्राइम का ग्राफ जो है दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है अगर आंकडों की बात करें तो मातर जम्मू संभाग के अंदर पिछले साल के मुकाबले 35 प्रतिशत की विरिदी हुई है साइबर क्राइम के अंदर वही कश्मीर संभाग में भी दिन प्रति दिन साइबर क्राइम के केस जो है वो सुनने को मिल रहे है यानि जन्ता की जो गाड़ी कमाई है जन्ता की जो सेविंग है जो उन्होंने बैंकों में अपनी सेविंग सुरक्षित रखी है साइबर क्राइम वाले किसी ना किसी तरह की है उस हाई टेक बनाया जाए और जे के पीएचसी आई टी आई ट्रेंडड़ सीपी वरकर एंड लांड डूनर एससीएशन ने सरकार को धंकी दी है कि अगर 23 फेबरेरी तक उन्हें नियमित करने के साथ-साथ उनकी बकाया मानदे का भुकता नहीं किया गया तो 24 फेबरेरी क कामचोड़ो हरताल पर चले जाएंगे एससीएशन ने इसका फैसला आज जमू के कुझवानी सब डिवीजन में आयोड़ित एससीएशन के बैठक के दोरान लिया दोड़ा से पूरे चिनाब एली पीर पंजाल साभा कुठुवा बर्नी बसोली इदर हर लोग है जितना भी लोग है जितना भी लोग है जितना बेठक को सुबह गार्ट वजे कामचोड़ो हरताल पर हम जे सिरकार को कहना चाते हैं हमारी जो डिमांड आफ चार्ट में हमने जो दिया है चीफ इंगर के थूर कमिशनर सेक्टरी साहब को और लजी साहब को परशासों को हमने नोटिक दे जाए 10 दिन का हमने टाइम दिया है तेहिस तारीक तक हमारी रेगुलाइजेशन पालसी मिने वेजी सेक्ट और जितनी पैंडिक वेजी दे जी अगर लीज नही आग में काम कर रहे टेली वेजरों को नियमत करने सहीत अन्य मांगो को लेकर रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के कारे करताओं ने जमू में आज प्रदर्शन किया है प्रदर्शन की अगवाही कर रहे पार्टी के प्रदेश अध्याक्ष तन्वीर हुसेन ने धम की अगर सरकार ने जल्द उनकी मांगे पूरी नहीं की तो उनकी पार्टी लखनपूर और दिल्ले स्थेत जंतर मंतर पर धरने प्रदर्शन को मजबूर हो जाएगी लेकिन सरकार ने अगर जल्द से जल्द हमारे इन मसलों को हल नहीं किया अगर सरकार ने जल्द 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 जो 61,000 कैजवलेबर्स का मसला हो वो यहां के S.P.O.s हूँ यहां के या बाकी साथी और उनके मसलों को हल नहीं किया तो आने वाला जो वक्त होगा बहुत खतरनाग होगा इसलिए मैं आपके चैनल के जरी अपील करता हूँ जमूर की तमाव युवाओं को ब्यास सब्सक्राइब को जिते भी साथ ही है कि बहुत जल्दी जो है यहाँ पे क्या कहते हैं कि इन मसलों को हल किया जाए अगर मसले हल करनाटक के हिजाब विवाद की आज अब जमू भी पहुंच गई है इस मामले को लेकर जमू में शिफसेना डोगरा फ्रेंट ने विरोत प्रदर्शन किया प्रदर्शन की अगवाही कर रहे शिफसेना डोगरा फ्रेंट के प्रधान अशोक गुपता ने इस विवाद को हवा देने वालों की कड़ी आलोचना की है उन्होंने कहा कि देश की बेटियों को आपकी जरूरत है और इस विवाद को हवा देने वाले लोग देश में हिंदू और मुसल्मान को लड़ाने का प्रयास कर रहे हैं इसके लावा कुछ नहीं है पर जो यहां कमलर टेंचर पैदा करने का प्रयास करेगा उसके साथ सक्ती से डिल किया जाएगा मैं चतावनी दे रहा हूं हिंदू और मुसल्मान को आपस में लड़ने ड़े दूँगा यह बच्चिया मेरी हैं इसमें हिंदू और मुसल्मान पैदा करने वालो तुमारी खैर नहीं है और उनको ध्यान रखो जो कमलर टेंचर पैदा कर रहे हो जिस गाउं के अंदर एकी सकथा फूछे दामोंने किसानों को सर्सों की याद दिला दिह जैसां लगबख भूल चुके खाने के तेल के बढ़ते दाम के बाद आरस पूरा और मरबलॉक की किसानोंने एक बद फिर सर्सों का उतलबादन षूरू कर दिया तो कि संस मे अधान को लेकर क्या नजर आती थी लेकिन समय के बदलाव और बाजार में सस्ता सर्सों का तेल उपलग्ध होने के कारण किसानों ने सर्सों का उत्पादन बंद कर दिया था पहले सर्सों नहीं लगाने कारण यही था कि किसान सोचते थे कि तेल हमें मिल जाएगा सस्ठे रेड में मिल जाएगा तो अब जैसे जैसे दिन आगे गुजर रहे हैं और किसान सर्सों से पीछे हरता जा रहा था मौझूदा दोर में खाने के तेल का दाम आस्मान पर पहुंचने के बाद किसानों को एक बार फिर सर्सों की याद आ गए और उन्होंने सर्सों का उत्फादन दुबारा से शुरू कर दिया है तो आज वह दिन आगे हैं कि हमने दौ सरुप्य का तेल नहीं मिल पा रहा है तो आने वाले टाइम पे अभी तो हम दो कनाल तीन कनाल अपने खाने के लिए नगाया और इसकी पेदाबार को बढ़ाएं पहले हम नहीं लगाते तेल सस्ता था अब तेल महेंगे होने के कारण हर किसान हमारे हिलाके में खासकर के नहीं वेश्टी पन्याद में हरे किसान कम से कम भी तीन जा चार कनाल सरस्वाब लगा रहा है आरेसपुरा और ब्लॉक मड में बड़े पैमाने पर किसान अब सरसों की खेती कर रहे है अगर ब्लॉक मड की नहीं बस्ती पन्चायत की बात करें तो यहां पर सत्तर प्रतिशत किसानों ने दोबारा सरसों का उत्पादन शुरू कर दिया है किसानों को उमीद है कि सुद्पादन से जहां उन्हें शुद्ध तेल प्राप्त होगा वहीं पर बाजार में भी खाने के तेल के दामों में गिरा वटाएगी हम खुद नहीं लगाते थे और किसी को गया शोड़ें हम खुद नहीं लगाते थे अब में अपने लिए तेल की और जो बाहर से आता है उसको पतने कितनी पे उटी है कि नहीं है अब हम जो आपना गर कही तेल बना रहे हैं सरसों के कम उतपादन और बाजार में खाने के तेल की बढ़ती मांगने खाने के तेल के दाम आस्मान पर पहुँचा दिये थे जैसे जैसे सरसों का उतपादन बढ़ेगा बाजार में खाने के तेल के दाम भी कम हो जाएंगे राकिश शर्मा और देश राज के साथ अश्वनी चंदेल की रिपोर्ट सुचेदगर की पंचाथ दबलेहड के लोगों ने गाउ में बने ओवरहेड टैंक को द्वास्त करने की मांग की है सानिय सरपंच हजारा सिंग के मताबिक जलशक्ति विभाग ने ये ओवरहेड टैंक को पुचास वर्ष पहले बनाये था अब ये जरजर हालत में पहुंच चुका है किसी भी समय ये टैंक किसी बड़ी घटना का कारण बन सकता है लिहाजा किसी बड़ी घटना होने से पहले इसे गिरा दिया जाए वहीं ग्रामिनों के मताबिक इस ओवरहेड टैंक से किसी को भी पानी की सप्लाई नहीं की जाती है और इस टैंक की आड़ में जोलशक्तिवे भाग के कुछ करमचारी बिना किसी काम के मुफ्त में वेतर ले रही है तो हम जे कहते हैं इस टैंकी को जिसमेंटर किया है गुर्णल साब से रेक्वेस्ट करते हैं, आपने पहले भी उक्तेकरी में दस आट च्छे साथ साथ थाज़ पहले एक दरखास दी थी, अभी फेर दी है अब ही मैंने GSM से बात करी है और DC से बात करी है और इसका कोई अक्षन नहीं हो रहा है पीएची गौर्टमी दर्खास दिया हो कहा है और जे इससे बेतर होगा अगर वो इस पर कुछ हमल कर ले नहीं तो आते हुए जहां स्कूल के बच्चे हैं गोहों के बच्चे हैं हमारा ह ऑज्म सिब्सपताल है जहां पर है घирगी तो कोई नक्सान हो गया तो इसका गोर्मेंट जबावतार है या फीएची डपार्मेंट को जवावतार है जो गौर्मेंट जबावतार है जो हम जे रुकस्ट करते हैं गौर्ण साथ से और दूसरे पीएची डिपार्टमेंट से के इसको जल्दी से रेमिलेशन किया जाए और इसका कुछ ना कुछ तोड़ भोड़ कर इसके हमारे जाके बनला जो हमारा है जे राम से रह सके आने जाने बारे दोनु पिछे भी शड करता हूं कि यह जो हमारी पीयाची डेपार्टमेंट की टेंकी बनिए है यह 70120 की बनिए है और त्करिवर 50 साल हो चुके हैं और वहां जयाए जे बहुत से बिजी है भीज़ए बहूत जयादा पुछ माई चलती है जहां से रांस्पोर्टेशन बहुत चलती है और इसको ज आके कुई टीम बेजी जाए इसमें जो आके देखे और इसको बहुत जल्दी-जल्दी से उटा जेना चाहिए और जो इसकी हो रही है, एक्समिशन करा रहे हैं, पाइपे लगा रहे हैं, वो बेमतलव हैं और 57 मलाजम जो जो जहां काम करे हैं, बिना मतलव के पैसे जो गौर किस गर ने मिल रहा है किसी एक के नाम लगे में बथा थाइसां कोई नहीं आ पानी कोई नहीं चल रहा यह इसका और favorator हो जुकिए इस उम्री हुई है इस फेस्टिवल के आयोजन के लिए डीडीसी सदसे ठाकुर युदवीर ने भधरवा डेवलपमेंट अथॉरिटी और चार राश्ट्री राइफल का आभार जताया ठाकुर युदवीर ने कहा है कि बीडिये और चार आरर के इस कदम से भधरवा में चक भी जाई की सुन्दर्ता से काफी आकशित हुए हैं देखें सर आज बहुत खुशी का मकाम है कि स्नो फेस्टिवल जो हम बहुत काफी देर से डमांड कर रहे थे कि यहां स्नो फेस्टिवल भधरवा में होना चाहिए लेकिन मैं आज बहुत आपको खासकर इंडिन आर्मी की तरफ से जोने अनिशेटर लिया डिस्टिट अडिस्टिशन डोडा और स्यो भधरवा और यहां के सिनिश सिटिजन हैं जो भी यहां के लोग हैं उन्हें अनिशेटर लेकर इस प्रोगराम को आगे चलाया और आज यह प्रोगराम आज जूसा दिने इसका आप देखेंगे यहां जम्मू निश्टि के वाई चांसर जो कि आज यहां पर आई हुए हैं और जम्मू निश्टि भी यहां काफी अपना रोल अदा कर रही है तो यहां टुरुस के वाले से स्नो फेस्टिवल यहां होने जा रहा तो आप समझते हैं कि इस प्रोग्राम को करने से जो है जाई वेली यहां बदरवा जो है उसकी पॉरे देश में हो जाएगी और यहां पर जो तुरिस्ट आने वाले साल में आएंगे बिल्कुल हम कल से देख रहे हैं आपने सोशल मीडिया में और पूरे जम्मू किश्मीर में जब न्यूज चर रही है कल से आपकी विशासित से कि बहुत अच्छा यहां पर एक मेसेज आ रहा पूरे हिंदोस्तान में पूरे जम्मू किश्मीर में कि जाई वेली और आए मैं सब से ही अगरा करूंगा बहुत अच्छा एपस्पीरिंस है यहां पे तीन दिन का स्नोफेस्टिवल चल रहा है जम्मू से लोगों यहां पर आप कहा से आये हैं हम जम्मू से परस्टाइम आये हैं यहां पर फस्टाइम में नहीं सेगिट में यहां से नोब लास अब शेत्र के किसान अपनी जमीन का पूरा ब्यौरा अपने पास सुरक्षेत रख सकेंगे और उनकी जमीन कोई भी हेराफेरी के साथ बेच नहीं पाएगा जमुजीले में कईशेत्रों में शिवर का आयोजन कर राचस विभाग यदिकारियों की और से जमीन की फेस पास बुक मौके पर जारी की गए जमुजी सचे मर्ड बलॉक में भी एक कैम्प का आयोजन कर लैंड पास बुक जारी की गए इस मौके पर लाइंड पास्ट बुक पाकर के सारों ने खुशी जदाई है वहीं SDM मर्ड नासिर अली ने इसके बारे में पूरी जानकारी थी मेरा नाम बिजे कुमार है मैं नमबरदार हूँ टिक लिखनी से तो ये रैबनियों बालों ने जो हमारे पास्ट बुकें दीए हैं इसलिए सब जनता जो हाँ बहुत खुश है उसको अपने खासा नमबर का पता जलता है कि कहां जमीन है कहां पे पहले नहीं पता होता था तबी उनको चक्र का आत्में पर देते पतावारी का कोई चक्र नहीं कातने पड़ेगा जो भी है आप हमारे हाथ में हम खुद प्रवारी साब को बोलेंगे जे इतना खासा नमबर की हमें नकल चाहिए वो खुद हमें उसी बगर निकाल के दे देगा आज का जो हमारा यहां पर गैदरिंग है प्रोग्राइम है ये एक फ्लैग्शिप प्रोग्राइम है रेविन्यू डिपार्टमेंट का जिसकी शुरुआत आज हमने टिक्री खनी गाउं से की है यहां तैसील मड़ में आज के दिन में पूरे डिस्टिक में सभी तैसील में हर एक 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 गाउं चुना गया है वहां पर ये प्रोग्राइम चल रहा है हमने भी आज यहां टिक्री खनी में जो आप गैदरिंग देख रहे हैं फार्मर्स की इनको हमने जो पास्बुक्स हैं डिजॉल पास्बुक्स आउनर्स की हमने इनको इशू कर दी है इसमें अभ पर टिक्री गनी के लोगों से ही रिक्वेस्ट रहेगी कि जो यहां लोग आ नहीं पाए वो तैसिल आपिस में जाके अपनी जो पास्बुक्स तैसिलार साब से कलेक्ट कर ले तो चलिए अब तक कि जमो कश्मीर की खास खबरों में फिल हाल इतना ही मुझे दीजिए इजासेत नमशकार